Hello students, previous class में हमने पढ़ा था cells के बारे में कि cells क्या होती है और cells के क्या-क्या functions होते हैं, unicellular और multicellular क्या होते हैं, cell theory क्या होती है, वो किसने दी थी और cell के parts पढ़े थे, cell wall पढ़ी थी, cell membrane पढ़ी थी, nucleus पढ़ा था और cytoplasm पढ़ा था अब इस वाली वीडियो में हम पढ़ेंगे cell organelles के बारे में, मतलब कोशिकांग के बारे में, कोशिका के cells के क्या-क्या अंग होते हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे तो बच्चो, cell organelles क्या होते हैं, cell organelles कुछ पांच टाइप के होते हैं, mitochondria, plastids, lysosomes, endoplasmic reticulum, ribosomes, golgi body और centrosomes इस वीडियो में हम इन्ही के बारे में डिसकस करेंगे फर्स्ट है आपका mitochondria, mitochondria जो होता है, वो eukaryotic cells में पाया जाता है eukaryotic cells और prokaryotic cells को देख लेते हैं एक बार तो बच्चो, eukaryotic cells जो होती है, वो multi cellular organism में पाय जाती है मतलब जो organism, ऐसे organism जिन में cells क्या हों, बहुत ज़ादा हो उन में क्या पाय जाएगी? eukaryotic cells पाय जाती है और eukaryotic cells जो होती है, उनका size क्या होता है? large होता है और eukaryotic cells में nucleus क्या होता है? present होता है और वहीं prokretic cells क्या है prokretic cells के जो size होती है वो smaller होती है और nucleus भी क्या हो जाए absent होता है और यह किसमें पाई जाती है यह unicellular organism जैसे amoeba है इनमें पाई जाती है और eukeretic cells जो होती है वो किस-किसमें present होती है mitochondria में, lysosomes यह सब क्या है इनमें eukeretic cells पाई जाती है membrane bound nucleus is present और जो nucleus होता है वो membrane bound होता है membrane से bound होता है वहीं prokretic cells में क्या होता है membrane bound nucleus नहीं पाया जाता है अब हम पढ़ता है mitochondria के बारे में mitochondria जो होता है वो eukeretic cells में पाया जाता है और mitochondria की खोज किस ने की थी कॉलिकर ने की थी, सबसे पहले observe किस ने किया था, कॉलिकर ने 1880 में, और किस में किया था insects में किया था, कि insect cells जो होती है, उसमें mitochondria कैसा होता है और ये जो word है mitochondria ये किस ने दिया था, ये दिया था Benda ने, एक scientist थे Benda, जिन्होंने सबसे पहले बताया था, कि इसको क्या बोलते है mitochondria बोलते है अब हम देखते हैं, कि ये किस तरह का होता है, और इसका काम क्या होता है, तो it is a double membrane bound organ, इसकी क्या होती है, डबल membrane होती है, एक inner membrane होती है, और एक outer membrane होती है, इसकी inner membrane तो क्या होगी, एकदम smooth होगी और plane होगी वही inner membrane क्या होगी finger like structure होगी और इसका क्याम क्या होगा energy generate करना cells को जो भी energy चाहिए होती है वो कहां से मिलती है mitochondria से मिलती है इसलिए इसको क्या बोलते है power house पे बोलते है बिजली घर भी बोलते है cells का it perform the function of generating energy required by the cells cells को जितनी भी energy चाहिए होती है वो कहां से मिलती है उसको mitochondria से मिलती है इसलिए mitochondria को powerhouse of the cell भी कहा जाता है और ये किस काम के लिए responsible होता है it is responsible for converting the air air जो भी हम सांस के through body में ले रहे हैं और जो भी food अपन खा रहे हैं उसको किस में convert करता है energy में convert करता है और फिर cells में पहुचाता है जिससे cells क्या हो grow करें उनमें cell division हो तो it is responsible for converting the air we breathe and the food we eat into energy that our cells can use to grow, divide and function ताकि हमारी cells क्या हो काम कर सके it is the second largest part of the cells, ये cell का क्या होता है second largest part होता है और मैंने क्या बताया था कि first largest part कौन सा होता है nucleus, सबसे बड़ा part जो होता है cell का वो होता है nucleus और second पर कौन आता है mitochondria आता है mitochondria की दो membrane होती है outer membrane और एक inner membrane outer membrane जो होती है वो एकदम smooth और plan होगी जबकि inner membrane क्या होगी finger like structure होगी इसमें folds मने हुए रहेंगे जिनको क्या बोलेंगे christi और इसका जो central portion होता है उसको बोलते है matrix outer membrane of mitochondria is smooth and plain while the inner membrane has finger like folds towards central cavity these folds are called christi the central portion of these is called matrix और क्या होता है mitochondria also have dna and ribosomes इसके पास खुद का dna भी होगा और ribosomes भी होगे और ये कहां situated होता है ये होता है nucleus के outside में situated at the outside of nucleus in the cell cell जैसे ये कोई cell है इसमें यहाँ पे क्या है nucleus है nucleus के side में कुछ इस तरह से इसकी structure होगी इसकी structure देख लेते हैं एक बार इसकी structure कुछ इस तरह से होती है इसमें क्या होता है जो ये membrane है outer membrane है वो क्या होती एकदम smooth और plane है वही inner membrane देखो इसकी कैसे structure बनी हुई finger like structure बनी हुई है और ये क्या है इसमे ATP के रूप में energy store है और ये जो structure है इस तरह से इसको क्या बोलते है crystal बोलते है mitochondria में एक तरह की process होती है जिसको बोलते है cellular respiration respiration मतलब सांस लेना ठीक है जो भी food या फिर जो भी air जो है हम gain कर रहे है उसको क्या करेगा glucose और oxygen को mix करके वो convert कर देगा carbon dioxide में ATP क्या होता है adenosine triphosphate ये एक तरह का organic compound होता है जिसमें क्या होती energy store होती है तो mitochondria का काम क्या हुआ the production and storage of energy in the form of ATP ये क्या करता है energy को produce करता है और store करता है ATP की form में तो हमने यहाँ mitochondria के बारे में क्या क्या पढ़ा कि ये eukerylidic cells में पाये जाते हैं और सबसे पहले observe किस ने किया था कॉलिकर ने किया था किस में किया था insects में और सबसे पहले ये जो word है mitochondria ये किस ने दिया था एक scientist थे benda नाम के जिनोंने सबसे पहले हमें बताया था कि इसको क्या बोलते है mitochondria बोलते है और ये क्या होता है double membrane structure होती है जिसके outer membrane तो बहुत smooth और plan होगी वही inner membrane क्या होगी एक finger like fault जासी होगी और इन structure को क्या बोलेंगे क्रिस्टी बोलेंगे और क्या बोला था कि ये mitochondria जो है इसको powerhouse बोलते हैं cell का क्यों बोलते हैं क्योंकि जितनी भी energy required होती है cells को वो सब कौन generate करता है mitochondria generate करता है ये क्या करता है जो भी food हम खा रहे हैं या फिर जो भी air जो है हम breathe के through ले रहे हैं उसको किसमे convert कर देता है energy की form में convert कर देता है और mitochondria जो होता है उसका खुद के DNA होता है खुद का ribosomes होता है और ये कहां situated होता है ये nucleus के outside होता है और ये क्या होता है second largest part of the cell भी होता है first largest part कौन होगा nucleus होगा अब हम पढ़ते हैं next topic next topic है आपका plastics इसको हिंदी में बोलते हैं लवक ये क्या होता है ये cells का coloring part होता है मतलब color देता है और ये किस में पाए जाता है plant cells में पाए जाता है आपने देखा होगे plants में क्या होते है fruits, flowers, leaves ये सब क्या होती है अलग-अलग color की होती है वो color कौन देता है Plastids देता है Plants में एक pigment होता है Chlorophyll जो क्याद करता है Plants को color देता है It is coloring part of the cell ये cell का coloring part होता है Plastids are found in the plant cells only और ये किस में पाया जाता है Plants cells में पाया जाता है और किस के लिए responsible होता है Plastids are responsible for manufacturing and storing food Food को store करने के काम भी आता है और ये क्या करते है ये content करते है Pigments को वो pigment किस में काम आते है Photosynthesis में और colors देने के काम आते है These content pigments that are used in photosynthesis and different types of pigment that can change the color of the cell और ये क्या करते है Color change कर देते है On the basis of pigment present Pigment के base पे ये तीन टाइप के होते है Chloroplast, Leucoplast और Chromoplast और Plastids के discover किस ने की थी खोज किस ने की थी Hackle नाम के scientist ने की थी ये तीन टाइप के होते है Chloroplast, Leucoplast और Chromoplast First है आपका Chloroplast Chloroplast क्या करता है ये green color देता है और उसमें क्या होता है Chloroplast Chloroplast जो होता है वो chlorophyll pigment को contain करता है chlorophyll क्या करता है ये leaves को green color देता है It is double membrane bound और गिनल ये क्या होता है double membrane को शिकांग होता है Chloroplast have green pigment और ये क्या करता है green pigment को रखता है और जिसको क्या बोलता है chlorophyll और ये कहां कहां पाया जाता है leaf में पाया जाएगा तो यहां से हमको ये चीज़ समझ में आती है chloroplast जो होता है उसके पास green pigment होता है जिसको क्या बोलते है chlorophyll बोलते है जिसके करण जो पत्तियां है leaves जो है उनका color जो होता है वो green color का होता है next placards है अपने पास lycoplast lycoplast जो होता है वो plant को white color या फिर transplant color देता है these are the non-pigmented organs इसलिए इनको क्या बोलते है non-pigmented मतलब कोई भी pigment इनके पास नहीं होता है which are usually white और colorless यह क्या होंगे या तो white color देंगे या फिर colorless रहेंगे these are found in roots आपने जड़े देखी होंगी white white color की होती है वो किसके कारण होती है क्योंकि उनमें leucoplast present होता है कुछ flowers होते हैं white color की जिनमें भी क्या होता है leucoplast present होता है they are mostly used for converting amino acid and fatty acid और इनका काम क्या होता है amino acids और fatty acids को convert करना next है आपका chromoplast these can be usually found in flowering plant जिनमें अलग-अलग color के flowers आते हैं उनमें mostly क्या होता है chromoplast होता है क्योंकि green और white के लिए वो जितने भी color होते हैं वो कौन देता है chromoplast देता है chloroplast convert into chromoplast chloroplast जो होता है वो बाद में किस में convert हो जाता है chromoplast में हो जाता है जिसे आपने देखा होगा कच्चा आम तो इसको especially करी बोलते हैं वो पहले किस कलर में होता है green color में बाद में जो आम पक जाता है तो वो कौन से color का हो जाता है yellow color का हो जाता है जब वो green color का था तब उसमें क्या था chloroplast अब yellow color में हो गया तो अब इसमें कौन से pigment ब्रेजन्ट है chronoplast तो इस तरह हम ये भी पूल सकते हैं कि chloroplast जो होता है वो किस में convert हो जाता है chromoplast में convert हो जाता है these are carotenoid pigment इनमें क्यों होता है carotene present होता है that allow किसको allow करता है वो different colors flower या फिर उनकी जो leaves है उनमें अलग-अलग colors देने का काम करता है we see in leaves, flowers and fruits हम इनको किन-किन में देख सकते हैं leaves में, flowers में और fruits में अच्छा यहां पर एक important चीज याद रखनी है कि humans जो होते हैं उनमें भी एक pigment पाया जाता है जिसको क्या बोलते है melanin बोलते है क्या बोलते है melanin ये क्या करता है हमारी skin को color देता है mostly आपने देखा होगा skin का color क्या होता है थोड़ा सा brownish होता है वो कौन देता है melanin pigment देता है कुछ examples देख लेते हैं first है आपका tomato, tomato जो होता है उसका क्या color होता है red color होता है इसका मतलब इसमें क्या होता है lycopene pigment होता है जो आपका sunflower होता है, सूरज मखी का जो full होता है उसमें क्या होता है yellow color होता है जो xenophile के देता है फिर है आपका carrot, carrot में क्या होता है carotene pigment होता है फिर है ripe mango, जो पका हुआ आम होता है उसका color क्या होता है yellow color होता है इसलिए इसमें क्या होगा chromoplast present होगा raw mango मतलब कच्चा जो आम होता है उसका color क्या होता है ग्रीन color होता है इसलिए उसमें leuco chloroplast present होगा तो हमने इस topic में क्या क्या पढ़ा कि plastics जो होते हैं वो coloring part होता है cell का cell को अलग-अलग color देता है यह किस में पाया जाता है plant cell में पाया जाता है किस के लिए responsible होता है manufacturing और storing food के लिए और यह बहुत सारे pigment को content करता है इनमें तीन टाइप के pigment है chloroplast, leucoplast और chromoplast chloroplast जो होता है वो plant को green color देता है और उस green pigment को क्या बोलता है chlorophyll बोलता है second था आपका leucoplast, leucoplast क्या करता है या तो transparent होगा या फिर white color देगा जो mostly किस में होता है roots में और white flowers में फिर हमने पढ़ा chromoplast के बारे में, chromoplast क्या करता है जो भी flowering plants होते हैं जिनमें अलग-अलग तरह के color होते हैं green और white के अलावा तो उनमें क्या होता है chromoplast पाया जाता है अब हम पढ़ते है next topic lysosomes अब हम पढ़ेंगे lysosomes के बारे में, lysosomes के बारे में सबसे पहले बताया था होती है lysosome content digestive enzyme यह किसको content करती है एक enzyme होता है digestive enzyme hydrolytic enzyme जिसको content करती है स्टोर करती है और lysosomes जो होते हैं वह mostly किसमें पाये जाते हैं animal cells में पाये जाते हैं और यह किस काम आते हैं lysosomes जो होते हैं वो responsible होते हैं decomposition of damage मतलब cells में कोई भी खराबी आ जाती है या फिर cells damage हो जाती है उनको क्या करता है रिपेयर करता है और जो भी dead cells हैं उनको remove करता है और एक protein synthesis में भी help करता है lysosomes content digestive enzyme एक digestive enzyme को content करते हैं जो क्या होता है hydrolytic enzyme होता है और यह enzyme क्या करता है यह चोटे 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 टुकडो में किसको cut कर देता है sugar को fat को proteins को और nucleic acids को क्या कर देता है breakdown कर देता है चोट चोटे simpler molecules में इनको convert कर देता है these are responsible for decomposition of damage repairing of cell removal of dead cells help in protein synthesis और यह किस मिस किस में काम आते हैं कोई भी cell अगर damage हो जाती है उसको repair करने में dead cells को organs से हटाने के लिए और protein synthesis में यह काम आते हैं और यह क्या काम करती है यह cells के अंदर digestion का काम करती है अगर cell में कोई भी बाहर से virus bacteria आ रहे हैं जो cell को नुक्सान पहुंचा सकते हैं तो उनको hydrolytic enzyme क्या होता है मार देता है उनको नश्ट कर देता है lysosomes को suicidal bag भी बोलते हैं मतलब आत्म घाती थेली भी बोलते हैं और ऐसा क्यों बोलते हैं वह देखते हैं अगर cell को कोई disease हो जाती है तो यह जो hydrolatic enzyme है वो क्या करने लग जाते हैं जादा बनने लग जाते हैं cells में जिससे जो इसकी membrane है यह क्या होती है single membrane ही होती है जिससे वो membrane क्या हो जाएगी फट जाती है जिससे बाकी जो cells है वो भी इसके वो भी क्या करती है इससे बच नहीं पाती है और यह जो enzymes है वो सभी cells को नस्ट कर देते हैं इसलिए इसको suicidal bag भी बोलते हैं लाइसोसाम और अलसो कॉल्ड सुसाइटल बैक्स ऑफ दे cell because they contain hydrolytic enzyme को contain करते हैं if the cell is damaged अगर कोई cell damage हो जाती है खराब हो जाती है या उसके कोई बिमारी हो जाती है तो क्या करती है तो क्या करती है यह खुद repair करना स्टार्ट कर देती है और कई बार ऐसा होता है कि जो enzyme से बहुत ज्यादा मात्रा में बन जाते हैं जिनसे जो membrane है वो फट जाती है then the released enzyme digest their own cell और क्या करते हैं जो enzyme release हुए है वो खुद की cells को ही digest कर जाते हैं खतम कर देते हैं enzyme become tumor and the membrane that repute and destroy all the cells और क्या करेंगी यह enzyme जो है all cells को destroy कर देंगे जो भी cells है जो चाहें dead cell ना हो उनको भी क्या कर देंगे निर्ष्ट कर देंगे और lysosomes जो होते हैं वो पर सेल में 2000 तक present होते हैं there are 1000 to 2000 लाइसोसम्स आर प्रजेंट इन पर सेल एक cell में कम से कम 1000 से 2000 लाइसोसम्स जो होते हैं present होते हैं तो हमने इस topic में क्या क्या पढ़ा कि lysosomes जो होते हैं इसके बारे में सबसे पहले हमें scientist दे दुवे ने बताया था कि एक single membrane होती है और एक back जैसे structure होती है और क्या content करती है digestive enzyme जिसको hydrolytic enzyme बोलते हैं उसको content करती है और यह enzyme जो है वो breakdown करता है शुगर का fat का protein का और nucleic acid का किसमें into simpler molecule simple form in को convert कर देता है और यह responsible होते हैं damage के लिए repairing करते हैं और जो dead cells हैं उनको remove करते हैं protein synthesis में भी यह help करते हैं और जो lysosomes हैं उनको suicidal back भी बोला जाता है क्योंकि कई बार cell जो होती है वो damage हो जाती है या फिर उनको कुछ बिमारी हो जाती है तो यह enzyme जो है उनमें irregulated आ जाती है जिससे क्या होगा यह enzyme बहुत ज्यादा मात्रा में बनने लग जाते हैं और क्या करते हैं अपनी cell को digest कर ज जाती है इसलिए इसको suicidal back भी बोला जाता है और यह एक सेल में थाउजन टू टू थाउजन लाइसोसोंस प्रेजेंट होते हैं नेक्स्ट है आपका endoplasmic reticulum endoplasmic reticulum जो होता है एक membrane का network होता है membrane होती है इसमें और यह कहां present होता है यह nucleus membrane और cell membrane के बीच में present होता है और ER मतलब endoplasmic reticulum को सबसे पहले किस ने बताया था it is the network of membrane that is present between nucleus membrane and cell membrane ER observed by garnier first observed by garnier सबसे पहले इसको किस ने observe किया था गार्नियर ने और यह दो टाइप की होती है rough endoplasmic reticulum और smooth endoplasmic reticulum तो first है आपका rough endoplasmic reticulum यह कहां located होती है यह nucleus membrane के पास इस्तित होती है it is located near by a nucleus membrane यह nucleus membrane के पास पाई जाती है और इसमें क्या होते है जो rough endoplasmic reticulum है उसका जो surface होता है उस पे ribosomes present होते है और यह किस काम आती है protein का synthesis करने में काम आती है क्योंकि ribosomes में क्या होते है RNA होते है RNA किस काम आता है protein synthesis में काम आता है वही smooth endoplasmic reticulum क्या होती है यह cell membrane के पास located होती है जो cell membrane होती है cell के जो membrane होती है उसके पास ही इस्तित होती है और उसमें ribosomes present नहीं होते है और यह fats और lipids का synthesis करने में काम आती है क्या करती है जो rough endoplasmic reticulum है वो तो protein synthesis करती है और जो smooth endoplasmic reticulum है वो fats और lipids का synthesis करती है इस structure में देखते हैं इसकी structure कुछ इस तरह से होती है यह क्या है nucleus है यहाँ पे nucleus pore बने हुए है यह inner membrane है और यह outer membrane है जो nucleus membrane के पास होते है उनको क्या बोलते है rough endoplasmic reticulum और जो cell membrane के पास होते हैं उनको बोलते है smooth endoplasmic reticulum और जो rough ER है उस पे क्या present होते है ribosomes present होते है यह जो point से बने हुए है यह क्या है ribosomes है और जो आपके rough endoplasmic reticulum है यह ज़्यादा stable होती है ज़्यादा stable का मतलब है इसको आसनी से तोड़ नहीं सकते है क्यों क्योंकि यह complex form में होती है यह दिख रही है यह यह क्या है complex form में है इसलिए यह ज़्यादा stable होती है rough endoplasmic reticulum is more stable because these are in complex form क्योंकि यह complex form में होती है और smooth endoplasmic reticulum is less stable because they are in simple form क्योंकि यह simple form में होती है the endoplasmic reticulum serve the function of transportation of materials यह क्या करता है materials का transportation करते हैं कहां different parts of cytoplasm, cytoplasm क्या होता है cells में जो fluid बरा होता है उसको बोलते हैं cytoplasm cytoplasm और nucleus में जो different parts है उनमें क्या पहुँचाता है यह material transport करता है तो endoplasmic reticulum में हमने क्या पढ़ा कि सबसे पहले इसको observe किस ने क्या था गार्ने और scientist ने क्या था और इसका नाम किस ने दिया था ER Porter नाम के scientist ने और यह क्या होता है network होता है membrane का जो nucleus membrane और cell membrane की बीच में present होता है और यह nucleus के side में पाया जाता है इसके दो type होता है rough endoplasmic reticulum और smooth endoplasmic reticulum जो rough endoplasmic reticulum है वो कहां present होता है वो nucleus membrane की पास होता है और जो smooth endoplasmic reticulum है वो कहां present होता है cell membrane के पास इस्थित होता है rough endoplasmic reticulum जो है वो more stable होगा क्योंकि यह complex form में रहेगा और इस पर क्या रहते है ribosomes present होते हैं और क्या काम करते हैं protein making और protein synthesis का काम करते हैं वहीं smooth endoplasmic reticulum जो होता है वो less stable होता है कम stable होता है और इस पे क्या होते हैं राइबोजॉम्स प्रेजन्ट नहीं होते हैं इसलिए लिपिड्स और इस्टेरोइट्स, Fetts का सिंथेशिस करता है नेक्स्ट टॉपिक है आपका ribosomes ribosomes जो है इसके discovery किस ने की थी जोर्च पेलाड़े ने, एक scientist थे जोने हमें ribosomes के बारे में बताया था ये क्या होता है, smallest part होता है सबसे छोटा part होता है cell का सबसे बड़ा कौन सा होगा 오늘 nucleus second largest part कौन सा होगा mitochondria और सबसे smallest part कौन सा होता है cell का ribosomes ये जो होता है वो दोनों cells में पाया जाता है plant cell में भी पाया जाता है और animal cell में भी पाया जाता है these are found freely in cytoplasm of the cell जो cell में liquid भरा होता है cytoplasm जिसको बोलते हैं ये इसमें क्या होता है freely मिल सकते हैं और कहा होता है जो हमने पढ़ा था endoplasmoc reticulum होता है उसके surface पे भी ribosomes जो होते हैं वो present होते हैं ribosomes जो होते हैं उनको protein factory भी बोलते हैं क्योंकि ये क्या करते हैं protein making का काम भी करते हैं these are made of RNA and protein ये RNA और protein को बनाते हैं so these are also called protein factory इसलिए इनको क्या बोलते हैं protein factory भी बोलते हैं इसके कुछ दो type हैं 70S और 80S S जो है यहाँ पे unit है जो आपकी eukeritic cells होती है इसमें 18S type का ribosomes present होता है जो prokeretic cells होती है उसमें 70S type का ribosome present होता है ribosomes जो होते हैं उसमें RRNA present होता है और RNA जो होता है वो हर type की cell में present होता है इसलिए RRNA को universal component of cell भी कहते हैं जो आपकी human body है इसमें एक cell में कम से कम 10 million ribosomes present होते हैं तो हमने इस topic में क्या पढ़ा कि ribosomes होते हैं और वो first सबसे पहले किसने discover किये थे George Paladin और उन्होंने क्या बताया था कि smallest part होता है ये cell का और कहां present होता है animal cells में भी होता है और plant cells में भी होता है जो आपका cell का cytoplasm है उसमें वो freely found होता है और endoplasmic reticulum के surface पे ये present होता है और ये क्या बनाता है RNA बनाता है और protein बनाता है इसलिए इसको protein factory भी बोलते हैं ये दो type का होता है 70S RNA और 80S eukeretic cells जो होती है उसमें 80S ribosomes पाये जाते हैं और जो prokeretic cells होती है उसमें 70S type के ribosomes पाये जाते हैं next है आपका Golgi body Golgi body के बारे में सबसे पहले Cameleo Golgi ने बताया थे एक scientist थे Cameleo Golgi जिनके नाम से इसका नाम क्या पढ़ा है Golgi body इन्होंने सबसे पहले बताया था कि एक ऐसी structure है cell में जो nucleus के पास पाये जाती है और जो क्या होती है flat disc और tubals shape में होती है tube जैसी shape होती है ठीक है और ये कहां present होती है दोनों cells में present होती है animal cell में भी और plant cell में भी और ये क्या काम करती है ये sugar protein और जो भी organic compound है उनका synthesis करने में और secretion करने में ये काम आती है इसलिए इसको packers या traffic police of the cell भी कहते है ये नाम इसको क्यों दिया गया है क्योंकि protein जो है वो अलग-अलग बिखरे हुए रहते हैं cell में ठीक है तो ये क्या करती है protein को अलग-अलग छाटती है जो organic compound है इनको अलग-अलग एकठा करती है और फिर क्या करती है packing करती है protein की और organic compound की इसलिए इनको packers कहा गया है traffic police क्यों कहा गया है क्योंकि जो भी RNA है ठीक है जो भी RNA है protein है वो cells में बिखरे हुए रहते उनको क्या करती है अलग-अलग इकठे करती है ताकि वो cell के काम आ सके इसलिए इसको traffic police भी कहा जाता है तो Golgi body की structure जो होती है वो इस तरह से होती है tube जैसे structure होती है जो क्या काम करती है protein और lipids organic compound इनको क्या करती है इकठा करती है और जो TRN होता है वो इसको क्या करता है transfer कर देता है cells में और ये जो Golgi body है वो कहां present होती है animal cells में भी होती है और प्लांट सेल में भी यह जो भी हम और्गेनल्स पढ़ रहे हैं यह सब एक चूटी सी सेल में ही प्रेजन्ट होते हैं जिसको माइक्रोसकॉप से देखा जाता है इसी में क्या है गोलजी बोडी है वैन बैंडेन ने वैन बैंडेन साइंटिस थे जिन्होंने सबसे पहले सेंट्रोजॉम्स के बारे में बताया था और यह क्या करते हैं एनिमल सेल में पाये जाते हैं और कहां प्रेजन्ट होते हैं यह नुक्लियस के पास प्रेजन्ट होते हैं इनकी जो शेप होती है वो स्ट Each centrosomes have two centrosomes एक centrosomes जो होगा उसके पास दो centrosomes होगे During cell division जब cell का division होगा मतलब cell divide होगी Parent cell से daughter cell बनेगी तब क्या होगे यह centrosomes जो है वो parent cell से transfer हो जाएंगे daughter cells में It gives size and shape to the cell यह cell को क्या देती है? Size और shape देती है Next topic है आपका vacuels Vacuels क्यों होते हैं? रिक्ति काएं मतलब खाली जग़ जो होती है Cell में उसको क्या बोलते हैं? Vacuels बोलते हैं These are small or large bubbles like structure Found in the cytoplasm of the cell Cell का जो cytoplasm वाला part है इसमें यह present होती है Small भी हो सकती है और large भी हो सकती Bubble जैसे structure होती है यह मतलब खाली जग़ जैसे structure होती है Vacuels जो होते हैं वो एक membrane से surrounded होते हैं Cover होते हैं जिसको क्या बोलते हैं? Tonoplast बोलते हैं The vacuels are surrounded by a membrane called tonoplast The fluid found in vacuels और जो fluid जो liquid भरा होता है उसको क्या बोलते हैं? Cell sap बोलते हैं Cell sap contents water and excitatory substance और cell sap जो होता है वो water को और excitatory substance जो होते हैं उनको content करता है उनको रखता है store Store करता है उनको यह जो vacuels है वो plant cells में क्या होते हैं? ज़्यादा बड़े होते हैं और animal cells में क्या करते हैं? यह small vacuels present होते हैं Vacuels store the organic compound, water and glucose Vacuels जो होते हैं वो किसको store करके रखते हैं? Organic compound को, water को और glucose को Vacuels को सबसे पहले किसने discover किया था? A.V. Leuvenhawk A.V. Leuvenhawk scientist थे जिन्होंने सबसे पहले vacuels के बारे में हमें बताया था इस cells में एक ऐसी structure होती है जो खाली जगे होती है उसमें क्या करते हैं? Water, organic compound यह सब store करके रखती है cell और उसको क्या बोलते हैं? Vacuels बोलते हैं जो plant cells और animal cells दोनों में पाई जाती है plant cell में vacuels जो होते हैं वो बड़े होते हैं और animal cell में vacuels जो होते हैं वो छोटे होते हैं vacuels जो होते हैं वो एक membrane से surrounded होते हैं इसको tonoplast बोलते हैं और vacuels में जो liquid fill होते हैं उसको cell sap बोलते हैं तो हमने इस class में किसके बारे में पढ़ा? mitochondria के बारे में कि इसको powerhouse बोलते हैं यह क्या करता है? energy generate करता है cells के लिए फिर हमने पढ़ा plastics के बारे में यह क्या होता? coloring part होता है जो plants को color देता है फिर हमने पढ़ा lysozorms के बारे में यह क्या होती है? एक bag जैसे structure होती है जिसमें एक digestive enzyme hydrolatic enzyme होता है जो क्या करता है? cells को digest करता है उनकी repair करता है protein synthesis में काम आता है जो भी damaged cell है उनको decompose करता है फिर हमने पढ़ाता endoplasmic reticulum के बारे में कि endoplasmic reticulum जो होती है membrane का network होता है जो nucleus membrane और cell membrane के बीच में पाई जाती है जो protein synthesis, lipid synthesis, fret synthesis का काम करती है फिर हमने पढ़ा ribosomes के बारे में ribosomes क्या करते है? protein making का काम करते है यह RNA बनाते हैं protein बनाते हैं और उनका synthesis करते हैं फिर हमने पढ़ा golgi body के बारे में golgi body जो होती है tube like structure होती है जो क्या करती है? जो भी organic compound है protein है cell में उनका packing करती है और उनसे energy provide करवाती है पूरी cell को इसलिए इसको packers या फिर traffic police भी कहते हैं फिर हमने पढ़ा centrosomes के बारे में centrosomes क्या करते हैं? cell को structure देते है size देते है shape देते है और ये plant cells और animal cells दोनों में पढ़ा जाते हैं फिर हमने पढ़ा vacules के बारे में कि vacules जो होते है bubble जैसे structure होती है खाली जगों होती है cell में जो क्या content करती है water और excitatory substance को content करती है glucose को content करती है और ये एक membrane से cavity जिसको tonoplast बोलते है इसमें एक liquid बढ़ा होता है जिसको cell sap बोलते है और ये दोनों में पाए जाती है plant cells में भी और animal cells में भी plant cell में vacules का size क्या होता है? बढ़ा होता है और animal cells में vacules का size छोटा होता है अब इस जो class है अपनी इससे लेटर कुछ questions देख लेते हैं इन क्योश्शन्स के अंसर आपको खुद को करने है विच और गेनल ऑफ दा सैल इस नौन एश तो साइडल पैक आफ दा सैल ऐसा कौन सा सैल का पार्ट है जिसको सुसाइडल बैक बोल जाता है और क्यों बोला जाता है यह आप इस क्लास में पढ़ चुके हैं जिसका लिख सकते हैं फिर है which organ is known as powerhouse powerhouse कौन सा होता है cell को किसको बोलते हैं और क्यों बोलते हैं वो भी आपको बताना है next है आपका which type of plastics are found in plants plants में कौन से टाइप का plastics या pigment present होता है यहां पर plastics की जगह आप pigment कर लीजिए जो plants है उनमें कौन सा pigment present होता है next है आपका what is the function of ribosomes ribosomes के functions क्या होते हैं वो किस काम आता है वो आपका अच्छे से explain करके लिखना है next है आपका explain the structure and function of mitochondria mitochondria जो है उसकी structure बतानी है और उसके functions बताने की वो गिस काम आता है माइट्रोकॉंड्रिया क्या होता है कहां पाय जाता है यह सब details युशके बारे में आपको लिखने है नेक्सट आपका है explain endoplasmic reticulum endoplasmic reticulum हमने पढ़ाया था इसके types बताने हैं इसकी structure बतानी है और ये किस काम में आता है इसके functions लिखने हैं आपको अब हम पढ़ेंगे difference between plant cell and animal cell जो भी हमने organals पढ़े हैं cell के cell के जो भी part पढ़े हैं हमने mitochondria हो, vacuoles हो उनकी size से related कुछ हो उनके base पे हम plant cell और animal cell में difference करेंगे तो size के base पे plant cell क्या होती है larger होती है plant cell की जो size होती है वो ज़्यादा होती है और animal cell जो होती है उसकी size होती है smaller होती है तो size के base पे क्या difference हुआ जो plant cell है वो larger होगी और जो animal cell है वो smaller होगी नेक्स्ट आप का shape, shape क्या होती है इसकी rectangle होती है और इसकी round shape होती है ये regular shape होती है, मतलब ये हमेशा इसी shape में पाई जाती है और animal cell जो होती है irregular होती है, मतलब जरूरी नहीं है ये हमेशा round shape में हो फिर आपने पढ़ा cell wall के बारे में, cell wall जो होती है वो plant cell में present होती है इसलिए cell wall जो है उसके outer membrane होती है plant cell की लेकिन animal cell में ये absent होती है इसलिए outer membrane जो होती है वो plasma membrane होती है animal cell की फिर हमने पढ़ा nucleus के बारे में plant cell जो होती है उसमें nucleus जो होता है वो बड़ा होता है और animal cell में nucleus चोटा होता है फिर हमने पढ़ा vacuoles के बारे में कि कोई space होता है सेल में क्या होता है जादा होता है लार्जर होता है साइज और एनिमल सेल में क्या होता है स्मॉलर साइज में वेक्योल्स प्रेजेंट होते हैं फिर हमने पढ़ा प्लास्टिट्स के बारे प्लास्टिट्स जो होते हैं वो सिर्फ प्लांट सेल में पाया जाते हैं क्योंकि एक अपना खाना किस रूप में स्टोर करती है स्टार्च की फूम में यह अपना खाना स्टोर करके रखती है और जो अपना फूर्ड ग्लाइकोजन की फूम में स्टोर करके रखती है तो एक यह डिफ्रेंट्स हो गया कि जो प्लांट सेल है वह अपना खाना स्टार्च की फूम म store करती है फिर हमने पढ़ा lysosomes के बारे में कि एक बैक जैसे structure होती है जिसमें digestive enzyme होता है तो ये plant cell में बहुत कम present होती है कभी कभी दिखाई देती है लेकिन ये जो animal cell है उसमें हमेशा ये present होती है फिर इसके type देख लेते हैं कि plant cell जो होती autotrops होती है autotrops जो अपना खुद बनाते है तो plants क्या करते है photosynthesis process के थ्रिव अपना खाना जो है वो खुद बनाते है इसलिए plant cell जो होती है वो autotrops होती है और animal cell जो होती है heterotrops होती है मतलब विशम पोशी ये दूसरों पर depend रहती है ये खाना बाहर से कभी कभी बाहर से भी ले लेती है और कभी खुद भी बना लेती है तो इसको क्या बोलते हैं है तो ये 10 बेस थे इसके कि 10 चीज़े ऐसी हैं जिन से हम क्या कर सकते हैं प्लांट सेल और अनिमल सेल में डिफ्रेंस कर सकते हैं साइस के बेस पे, शेप के बेस पे, सेल वोल के बेस पे, आउटर मेंबरेन के बेस पे, नुकलियस के बेस पे, वैक्योल्स के बेस पे, प्लास्टेट्स के बेस पे, फूड स्टोरिंग के बेस पे, लाइसोसोम्स और इ friends कर सकते हैं, thank you, have a nice day